आप लोग जैसे देख रहे हैं ये मकान बन रहा है, इसमें जितनी भी दीवार है अंदर की बाहर की सब पे लिंटल बीम दिया हुआ है। यहाँ एक और जो मकान मैं दिखा रहा हूँ इसमें आउटर वॉल पे देखिएगा लिंटल बीम आपको दिखाई दे रहा होगा। वहीं ये जो दूसरा मकान है ये आप देखिएगा कि जो बाहर का दीवार है वो मैं दिखा रहा हूँ, नौ इंच का दीवार बनाया गया है और ये दस फीट के ऊंचाई तक बना लिया गया है। अब इसके ऊपर यहाँ पे बीम और छत दिया जाएगा, लेकिन इसमें लिंटल बीम नहीं है। फिर ये जो मैं दिखा दूसरा मकान दिखा रहा हूँ इसमें अंदर की दीवार पे भी बाहर की दीवार पे भी लिंटल बीम दी गई है। तो फिर इस वीडियो में मैं आपको यही कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूँ कि क्या आप जो घर बनाते हैं तो घर क्या बिना लिंटल बीम का बनाना सही होगा। जैसा आप ये मकान देख रहे हैं इसमें जो आउटर दीवार है ये देखिए, आउटर दीवार पे मतलब यहाँ पे शुरू से लेके और मतलब पीछे तक जितना लंबा दीवार है सभी पे यहाँ पे लिंटल बीम सात फीट की ऊंचाई पे जहाँ हमारा खिड़की दरवाज़ा का लेवल होता है उसके ऊपर पूरा बीम दिया गया है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ दरवाज़ा और खिड़की के ऊपर जितना एरिया है उतना ही बीम दे दिया जाए तो काम चल जाएगा, नहीं, यहाँ पे पूरा आउटर दीवार हो, अंदर का जितनी भी दीवार पार्टीशन होती है पाँच इंच का आप जैसे देख रहे हैं सब पे यहाँ पे बीम दिया गया है। तो क्या हमें अपना जो मकान बनाना है जितना दीवार हो, अंदर का जितना भी पार्टीशन हो, बाहरी दीवार हो, अंदर की दीवार हो, सभी पे लिंटल बीम देना ज़रूरी है। क्या इसके बिना हम घर नहीं बना सकते हैं? क्या हमारा घर कमज़ोर हो जाएगा? ये दोनों ऑप्शन मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे हम अंदर के दीवार पे बीम दिए हुए हैं, वहाँ सभी बीम में यहाँ पे चार चार बारह एम एम के स्टील बांधते हैं, स्टीरअप यानी रिंग डालते हैं उसमें। मतलब ये हमारा जो अगर एक हज़ार दो हज़ार स्क्वायर फीट का आप घर बना रहे हैं तो आप जानते हैं कि उसमें जितना पार्टीशन है सब पे आपका रिंग डालना, उसमें सरिया डालना, फिर उसकी ढलाई करना, कितना मतलब बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। हमारा वहाँ पे कॉस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। वहीं यहाँ मैं दूसरा एक वीडियो दिखा रहा हूँ, यहाँ आप देखिएगा ये अंदर का पार्टीशन वॉल मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये दस फीट ऊंचाई तक उठाई गई है, लेकिन आपको इसमें कहीं पे भी लिंटल बीम नहीं दिखाई देगा। जैसा आप ये देख रहे हैं अंदर की दीवार है, तो इसमें कोई आपको लिंटल बीम नहीं दिखाई दे रहा है। वहीं जो है आगे मैं आपको दिखाता हूँ जो आउटर वॉल है, आउटर वॉल ये आपने इनर पार्टीशन वॉल देख लिया पाँच इंच का, उसके बाद जो आउटर वॉल है उस पर भी आपको यहाँ देखिए कोई यहाँ नौ इंच की दीवार बनाई गई है, लेकिन कहीं पे भी यहाँ पे लिंटल बीम नहीं दिया गया है। आप ध्यान से देखिएगा कि ये दस फीट तक उठा लिया गया है। अब इसके ऊपर स्लैब बीम और स्लैब जब छत एक साथ जो डाला जाएगा तो छत के साथ जो बीम होता है, जैसे आप देखिए वो बीम डायरेक्ट डाल दिया गया है, यहाँ पे कोई लिंटल बीम नहीं दिया गया है। तो क्या ये घर कमज़ोर हो जाएगा? क्या हम ऐसे घर बना सकते हैं? तो दोस्तों जी हाँ, बिल्कुल आप ऐसे बना सकते हैं। आजकल जैसे ज़्यादा जो मकान बनता है वो होता क्या है, फ्रेम स्ट्रक्चर बनाया जाता है, नीचे बीम होता है आपका, मान लीजिए ग्राउंड फ्लोर बना रहे हैं तो प्लिंथ बीम होता है। फिर उसके बाद होता क्या है कि ऊपर छत के साथ हम बीम देते हैं, तो जो नीचे हम बीम दे दिए फिर ऊपर बीम दे दिए, तो ये दोनों बीम के बीच में जो दीवार होता है, चाहे आप अंदर का पाँच इंच का दीवार बना रहे हैं वो हो गया, या आउटर दीवार नौ इंच का हो गया, वो दोनों बीम के बीच में आता है। यानी वहाँ पे जो पार्टीशन जो दीवार होता है, वो दीवार का तो मेन काम कोई होता ही नहीं है, वो सिर्फ आपका एक पार्टीशन का काम करता है। वो रूम को डिवाइड करता है, टॉयलेट को डिवाइड करता है, किचन को डिवाइड करता है। समझिए कि वो आपका बस एक पार्टीशन का काम कर रहा है, वो अलग-अलग जगह को डिवाइड कर रहा है। दीवार का मेन काम नहीं है, क्योंकि लोड बियरिंग हम मकान तो बना नहीं रहे हैं, फ्रेम स्ट्रक्चर मकान बना रहे हैं। फ्रेम स्ट्रक्चर मकान आप जानते हैं कि जितना भी लोड होता है वो हमारा क्या होता है, हमारा जो स्लैब होता है, छत होता है, छत होता है, फिर स्लैब बीम हो गया, बीम के थ्रू हमारे कॉलम पे ट्रांसफ़र होता है, फिर कॉलम से हमारे डायरेक्ट वो कहाँ फुटिंग पे चला जाता है। तो इसलिए जो दीवार होती है यहाँ एक पार्टीशन के लिए सिर्फ दिया जाता है। इसीलिए आजकल देखिएगा आप कि जहाँ पे पहले बोला जाता था कि नौ इंच का दीवार सभी जगह दीजिए तो आपका घर मजबूत होगा, लेकिन अब फ्रेम स्ट्रक्चर का मकान बन रहा है तो वहाँ नौ इंच का दीवार अब ज़्यादातर लोग ना अंदर देते हैं, न बहुत लोग तो अब ऐसा भी हो गया है कि बाहरी दीवार भी नौ इंच का नहीं देते हैं, वो भी पाँच इंच का ही दे देते हैं। वहाँ भी पैसे की बचत हो जाती है, क्योंकि वो बोलते हैं कि सब काम तो हमारा कॉलम बीम कर रहा है तो दीवार की ज़रूरत क्या है। तो सही बात है दोस्तों, दीवार जो है आप पाँच इंच का बनाइए तो यहाँ पे जो बीम है, बीम भी आपको पूरे दीवार पे यहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं है। अब ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि आप अगर पूरे दीवार पे ही बीम नहीं दे रहे हैं तो ऐसा भी नहीं है कि अगर जहाँ खिड़की और दरवाज़ा आ रहा है वहाँ पे भी बीम ना दें। अगर वहाँ बीम नहीं दीजिएगा, डायरेक्ट आप क्या कीजिएगा कि दरवाज़ा खिड़की के ऊपर चौखट वहाँ पे डाल देते हैं और फिर उसके ऊपर डायरेक्ट अगर आप चुनाई कर दीजिएगा तो फिर वहाँ से कॉर्नर से क्रैक आने लगता है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ फ़ोटो में। तो इस तरीके का गलती भी नहीं करना है। आपको क्या करना है, जितना दरवाज़ा और जितना खिड़की है, जैसे आप देख रहे हैं इतना लंबा ये दीवार है, तो देखिए कहीं पे भी बीम नहीं दिया गया है, सिर्फ दरवाज़ा और खिड़की के आ, साइड साइड में, मतलब दरवाजे के साइड साइड में, जैसे ये आप दरवाज़ा देख रहे हैं तो छः इंच उधर या एक फीट इधर और फिर एक फीट उधर आगे बढ़ा के इतना ही आपको बीम देना है। तो इससे क्या हो गया कि पैसे का बचत भी हो जाएगा। फिर वहाँ पे अभी इस बीम के ऊपर, इसके ऊपर दीवार आ रही है, यानी जो भी लोड होगा इस बीम के ऊपर आ जाएगा, तो वहाँ से क्रैक भी नहीं करेगा। जैसे आप देखिए यहाँ पे एक साथ है हमारा तीन, एक बीच में खिड़की आ रहा है, दो दरवाज़ा आ रहा है, तो तीनों को एक साथ कंबाइन कर लिया गया है। अब आउटर साइड में जहाँ पे हमारा खिड़की आ रहा है तो वहाँ देखिए यहाँ पे छज्जा डाला गया है, वो भी छज्जे के लिए जो यहाँ पे छज्जा डाला जा रहा है तो जो बीम दिया गया है वो भी बीम कितना दिया गया है, जितना जैसे यहाँ चार फीट का हमारा छज्जा है तो छः छः इंच और उसको आगे मतलब ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, चार फीट के जगह छः इंच और इस साइड राइट साइड छः इंच लेफ्ट साइड, यानी पाँच फीट उसको कर दिया गया, जैसे ये छज्जा आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से अगर चार फीट का आपका खिड़की है तो छः इंच आप एक तरफ बढ़ाते हैं, छः इंच आप एक तरफ बढ़ा बढ़ाते हैं, तो टोटल आपका पाँच फीट का ही बीम देना पड़ता है वहाँ पे। तो आप सोचिए कि आप पूरा दीवार अगर मान लीजिए एक दस फीट का है, आप पूरे दस फीट पर लिंटल बीम डालते हैं, उसमें स्टील डालते हैं, उसमें ढलाई करते हैं, तो उसका कॉस्ट कितना बढ़ जाता है। वहीं आप सिर्फ पाँच फीट के दूरी में या चार फीट के दूरी में अगर आप बीम डालते हैं तो उसका कॉस्ट कितना होता है।
तो इस तरीके से देखा जाए तो अगर आप एक हज़ार या दो हज़ार स्क्वायर फीट का घर बनाते हैं और पूरे दीवार पे, अंदर की दीवार पे, बाहर के दीवार पे लिंटल बीम डालते हैं तो आपका पैसा जो है काफ़ी बढ़ जाता है। लेबर का खर्च, मटेरियल का खर्च, वहाँ पे स्टील का, मतलब सब कुछ, और मजबूती भी आपको वही मिलती है। और जब आजकल जो फ्रेम स्ट्रक्चर बनाया ही जाता है, कॉलम बीम के साथ बनाया जाता है, उसमें जो दीवार होती है, दीवार का मेन हमारा काम पार्टीशन का सिर्फ होता है। तो फिर हम क्यों पूरे दीवार पे हम अपना उतना टाइम वेस्ट करें, उतना मटेरियल वेस्ट करें, उतना जो पैसा है पैसा अपना वेस्ट करें। तो सिर्फ आपको जो दीवार में क्रैक से बचना है तो क्रैक से बचने के लिए जो जहाँ पे हमारा दरवाज़ा खिड़की होता है, सिर्फ उसी के ऊपर आप छः छः इंच उसको, जितना हमारा अगर दरवाज़ा तीन फीट का है तो आप वहाँ पे चार फीट यानी तीन फीट, साढ़े तीन फीट, छः इंच एक तरफ, छः इंच एक तरफ, आप चार फीट टोटल चौड़ाई का एक बीम डाल दीजिए तो आपका दरवाजे के ऊपर वो बीम डल जाएगा। फिर उसके ऊपर आप चुनाई कर दीजिए तो वो आपका लिंटल बीम का काम हो गया। पूरे दीवार पे आपको बीम डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप अपने घर को बना सकते हैं, कॉस्ट की सेविंग कर सकते हैं, घर भी काफ़ी मजबूत बनेगा।